नमस्कार वंदे मात्रम सौगत है आप सभी का नोकडीखबर.com के ओफिसल यूटूब चैनल पर तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अंगनवारी प्रसिक्षन बंपर भरती 2023 के बारे में जहां पे आप सभी के लिए अंगनवारी सुपरवाइजर, अंगनव और अंगनवारी सहाइका के साथ हिलपर जैसे पदो पर भरतियों के नोटिविकेशन जारी किये गए हैं दोस्तो अगर आप लोग के बल दसवी या बारवी पास हैं और अभी तक आप लोगों के पास किसी भी तरह की प्राइबेट या सरकारी नोकरी नहीं हैं और साल 2030 में आपका सपना है अपने गाउं या जिले के अगनवारी बिवाग को जोईन करके सरकारी नोकरी पाने का तो आप सभी के लिए बहुत ही बड़ा बहुत ही अच्छा मोका आ चुका है आप सभी लोग आने वाली 15 अपरेल 2030 तक इन प्रसिक्षन भरतियों के लिए आवेदन करक आपको आगे स्भीडों में आवेदन करने की संपून प्रक्रिया के बारे में जानकारी दी जाएगी आपको बता दे टेकनिकल एजुकेशन डवलपमेंट एंड मैन पावर रिक्यूट्मेंट सर्विसेज की तरफ से आगन बारी की बंपर भरतियों के नोटिविकेशन दिखाऊंगा और ऑनलाइन आवेदन करने का लिंक कहां से आपको मिलेगा इसके बारे में भी जानकारी देने वाले हैं दोस्तो और इंडिया लेबल पर आप लोग आवेदन कर सकते हैं यानि भारत के किसी विराज जिससे देश के किसी भी कोने से आप लोग आते हैं आप जानवारी के अंदर जॉब करना आपका ड्रेम है तो आप लोग अभी कभी इस वीडियो को लाइक कर दें और आगे आने वाली वीडियो की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोडिविकेशन को आन करना बिल्कुल भी मिस्त मत करिएगा आए हम लोग सार इसल विपसाइट के उपर आ चुके हैं जो की इंडिया का सबसे ट्रस्टेड निउज आर्टिकल पब्लीसर है इपेपर के माध्यम से यहां पे अपडेट आई है आप लोग देख सकते हैं तकनीकी सिक्षा विकास और समसक्ति भरती सेवाए यानी टेकनिकल एजूकेशन and manpower recruitment services की तरफ से यह online आगनबारी प्रसिक्षन भरती जारी करी गई है यहां पर आपको आगनबारी supervisor आगनबारी teacher आगनबारी वरकर आगनबारी सहायका के लिए नोड़ी विकेशन मिलने वाले हैं इचुक उम्मीदबार आविदन कर सकते हैं आने वाली 15 अप्रेल 2023 तक य अप्रेल 2023 तक आप लोग आविदन कर सकते हैं बाकी की जानकारी आप लोग यहां पर देख भी सकते हैं यहां पर साप साप बताया गया है कि आप देश के किसी भी कोने से आप अपलाई कर सकते हैं और घर बैठे online यह जो प्रसिक्षन भरती है उसको complete कर सकते हैं यहां पर पर देख सकते हैं कि तकनीकी सिक्षा भिकास और समसक्ति भरती से भाएं आगनबाडी प्रिक्षन में अगनवारी सुप्रवाईजर अगनवारी टीचर अगनवारी वर्कर अगनवारी सहाय का हेल्पर के लिए online आगनवारी प्रिक्षन नोटिविकेशन जारी किया गया है उम्मीदबार इसके लिए एक जनवरी से लेकर 15 अप्रेल 2023 के रात 12 बज़े से पहले तक आविदन कर सकते हैं इसके लिए इनकी ओफिसल वेबसाइट पर आपको जाना होगा आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं www.tedmrs.in पर आपको इसका लिंक बीडियो के डिस्किप्शन में मिलेगा प्रसिक्षन का नाम और अबद ही आप लोग देख सकते हैं सुपरवाइजर के लिए तीन महीना अगनवाडी के लिए दो वर्स अगनवाडी वर्कर के लिए यहाँ पर तीन माह और आगनवाडी सहाय का हिलपर के लिए तीन माह का समय यहाँ पर रखा गया है इसके बाद यहाँ से देख सकते हैं नीचे आने पर आपको और भी जादा जानकारी यहाँ पर देखने को मिलेगी इसके नीचे आएंगे तो आपको उम्र देखने को मिलेगा जो की है एक 30 मार्च 2013 को 18 से लेकर 37 साल से उपर की नहीं होनी चाहिए बागी आरक्षित वर्गों के उमिदबारों को अधिक्तम आयो सीमा में केंदर सरकार के नेमों के अनसार छूट दी गई है इसके बाद application fees के बारे में जानकारी है और कैसे आप लोग आवेधन कर सकते हैं उसके बारे में यहाँ पे बेसिक जानकारी दी गई है साथ में आवेधन करने का link भी है, official website भी है और official notification के लिए यहाँ पे आपको एक PDF भी मिलने वाला है चले हम इस PDF को डाउनलोड करते हैं तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो PDF है वो डाउनलोड हो चुका है और यहाँ पे आपको technical education development and manpower recruitment services देखने को मिलेगा तकनीकी सिख्षा विकास और स्रम सकती भरती से बाएं यहाँ पे आपको इस recruitment की complete जानकारी मिले वाली है सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपको यह PDF आसानी से कहाँ पे मिलेगा और कैसे आप लोग इसको डाउनलोड करेंगे तो दोस्तो वीडियो के description में आपको एक link मिलेगा जहाँ पे click करके आप लोग इस page पे आप आएंगे नोकरीखबर.com पे यहाँ पे देखे अगनवाडी टीचर होवर कर सहाईका और हिलपर जैसी पोश्टे देखने को मिलेंगी 15 अप्रेल 2030 आप एदन करने की अंतिमतिती है और 18 से लेकर 37 साल तक के candidate यहाँ पे आप एदन कर सकते हैं अप्लीकेशन फीस की बात करें तो जर्नल OVC EWS का 400 और SC और HD के लिए 300 रुपए अप्लीकेशन सुलक आपको पे करना होगा जो की online ही पे किया जाएगा और्गनाजेशन आपको बता दिया Technical Education Development and Manpower Recruitment Services होने वाला है देश के किसी भी राज जसे किसी भी कोने से आप लोग आविदन कर सकते हैं किसी के लिए भी कोई भी यहाँ पे जो है तो बंदिस नहीं है कि आप आविदन नहीं कर पाएंगे तो यहाँ पे नीचे आएंगे तो आप देख पाएंगे आपका Qualification दसवी बारवी और Graduation बाकी आपको Post-wise Qualification नोडिविकेशन पे मिलेगा 15 April 2013 तक आपको आविदन करना है और मेरिट के अधार पे आप सभी का चयान होगा बिना किसी एक्जामनेशन के इसके बाद आपको यहाँ पे सारे के सारे लिंक मिलेंगे आविदन करने के लिए यहाँ पे Apply का लिंक है इस पे क्लिक करेंगे और अगले पेंच पे आजाएंगे यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग TEDMRS.IN की Official वेबसाइट पे हैं यहाँ से आपको नीचे आना है और यहाँ से सबसे पहले आविदन करना है उसके लिए Country already selected है इस टेट आप लोग सभी राज्यों से आविदन कर सकते हैं तो जहाँ से भी आपका आविदन करने का मन है जहाँ से भी आप हैं आविदन कर सकते हैं कोई भी दिक्कत नहीं होगी साथ में आप लोग यहाँ से अपना डिश्टिक भी सलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ पे आपको आना है एक Capture Code फिल करना है और I have read the instruction and accept the above declaration की बटन पे क्लिक करके submit की बटन पे क्लिक करना है और आगे आपको इस form को फिल करना है form के अंदर क्या जानकारी फिल करनी है उसके लिए आपको यहाँ पे notification डाउनलोड कर लेना है डाउनलोड करने के बाद ही आपको आगे जो है तो प्रोसेस करना होगा तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा notification ओपन हो चुका है और इसमें सारी जानकारी दी गई है तकनीकी सिक्षा विकास और समसक्ति भरती सिवाओं की तरफ से यह भरती है जहाँ पे आगनबाडी सुपरवाइजर, टीचर, वरकर और हिलपर जैसी पोश्टे मिलेंगी सुपरवाइजर के लिए सनाता क्यानी, ग्रेडिवेशन, टीचर के लिए बारवी पास, वरकर के लिए दस्वी पास और सहाई का हिलपर के लिए भी दस्वी पास यहाँ पे केंडिडेट एलेजवल है इसके बाद अगर हम बात करें योगता के बारे में, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, योगता उपर मैंने आपको बता दी है, क्या क्या एजूकेसन आपका होना चाहिए, 18-37 साल की आपकी उम्र होनी चाहिए, अपलीकेसन फीस यहाँ पे दी गई है, और बाकी महत पूर्ण सूचना वगएरा को आप लोग इसको जरूर पढ़ लें, कैसे आपको आवेधन करना उसके बारे में जानकारी है, चले मैं आपको एक फॉर्म दिखाता हूँ, जो कि आपको ऑनलाइन फिल अप करना होगा, तो यह रहा वो फोरम, यह कॉपी है, नमूना फोरम है लेकिन सेम जानकारी आपको ऑनलाइन फिल करनी है, तो आप लोग इसको एक बार नोडिविकेसन के माध्यम से देख लें, कौन-कौन सी जानकारी आपको फिल करनी पड़ेगी, उसके बाद ही आप लोग ऑनलाइन अपली केसन फॉरम को फिल करें, तो दोस्तों मेद करता वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी, अगर आपको लगता है कि कोई भी आपको डाउट है, उसको आपको क्लियर करना है, तो सहायता केंद्र है, यहाँ पे इनका टॉलफी नंबर है, मेल आइडी है, सामको यहाँ पे जो है तो चार बै तक सुबह दस बज झाल, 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 झाल